हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं विवेक कुमार पांडे और ये जो सीरीज चल रहा है, सीरीज चल रहा है पोस्टग्रेस का सीरीज। और इसके पहले जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने देखा था कि कैसे हम लोग अपने पोस्टग्रेस में CSV फाइल के इंपोर्ट कर सकते हैं, उसको डेटा को इंसर्ट करा सकते हैं अपने टेबल्स में। लेकिन वहाँ पे एक प्रॉब्लम था, वहाँ पे प्रॉब्लम था ये कि हम लोगों ने जो CSV को इंपोर्ट कराया था वो बहुत ही कम कॉलम होते थे उसमें। अभी यहाँ पे एक समस्या ये आ जाता है कि सपोज मान लीजिए कि आपके पास CSV है और CSV में आपके पास बहुत सारे कॉलम्स हैं। सपोज मान लीजिए कि आपके पास 100 कॉलम्स है या 200 कॉलम है या फिर आपके पास 300 कॉलम है या फिर 500 से ज़्यादा कॉलम है। अभी ऐसे केस में क्या करना है कि आपको टेबल को क्रिएट करना होगा और टेबल को क्रिएट करने के बाद ही आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। अभी 300 अगर आपके पास 300 या 500 कॉलम है, उसको इंपोर्ट करना, उसके लिए आपको टेबल क्रिएट करना और फिर उसको इंपोर्ट करना, ये बहुत ही बड़ा टास्क हो जाएगा। तो ये जो चीज़ है ना, इसको इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसको कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, टेबल को कैसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं डायनेमिकली और कैसे हम लोग CSV को इंपोर्ट कर सकते हैं अपने डेटा में। एनी how हम लोग जानते हैं कि कैसे डेटा को इंपोर्ट करना है, लेकिन टेबल के साथ कैसे हम लोग टेबल क्रिएट करेंगे इतने ज़्यादा कॉलम्स का और डेटा को कैसे इंपोर्ट करेंगे, इसके साथ हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलते हैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहाँ पे हम लोग इसको डिटेल्स में देखते हैं। तो एक बार मैं आपको CSV दिखा देता हूँ। तो ये है मेरा CSV और यहाँ पे मैंने इस CSV का नेम रखा है डमी 300 कॉलम्स, ओके। और यहाँ पे आप देखिएगा, जब मैं इसको लास्ट में करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉलम 300 है, मतलब कि यहाँ पे 300 कॉलम्स मैंने इस CSV में रखे हुए हैं और इसको मुझे इंपोर्ट कराना है यहाँ पे और टेबल को भी मुझे क्रिएट करना है। तो जैसा कि मैंने बताया कि इसमें हम लोग के पास कोई ऐसा फीचर नहीं है पोस्टग्रेस में कि हम लोग डायरेक्टली इंपोर्ट भी कर सकें और टेबल भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा सा कमांड लिखेंगे पाइथन में। अगर आपको पाइथन नहीं पता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बिल्ट इन कमांड है जो मैं आपको दे दूंगा, या फिर आप मेरे वेबसाइट से ले सकते हैं या गिटहब से आप उसको ले सकते हैं। और ये बहुत ही सिंपल सा कमांड है। वो ये कमांड है कि ये क्या करेगा कि आपको यहाँ पे पांडाज को इंस्टॉल करना है और उसके बाद जस्ट ये कमांड को आपको रन करना है। एक आपको CSV फाइल जहाँ पे आपने CSV रखा हुआ है उस डायरेक्टरी का आपको यहाँ पे लिंक देना है और उसके बाद जस्ट यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं करने हैं, यहाँ पे आपको कोई चेंजेस नहीं करने हैं। अगर आप टेबल का जो नेम है वो चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जो ये लाइन नंबर फिफ्थ में है यहाँ पे आपको टेबल का नेम चेंज करना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि जहाँ पे अभी आप इस फाइल को सेव कर लेंगे अपने डायरेक्टरी में, किसी भी डायरेक्टरी में, तो मैंने यहाँ पे इसको सेव किया है टेस्ट डॉट पी वाई बोल के।
मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे सीएमडी आपको ओपन करना है या फिर आप टर्मिनल ओपन कर सकते हैं अगर आप मैक यूज कर रहे हैं तो। उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट ये एक सिंपल पाइथन का कमांड है। उसके बाद से आपको पाइथन यहाँ पे टेस्ट डॉट पी वाई आपको लिखना है। और ये क्या काम करेगा कि जो भी आपका सी एस वी है, सी एस वी से हेडर्स जो है, सी एस वी का जो भी हेडर्स है बेस्ड ऑन उसके ये क्या करेगा कि यहाँ पे टेबल क्रिएट कर देगा। टेबल क्रिएट करने का यहाँ पे आपको सिंटेक्स दे देगा। उसको आपको क्या करना है, उसको कॉपी करना है और एग्जीक्यूट करा देना है अपने डीबी में, तो आपका टेबल वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अभी देखते हैं कि कैसे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जस्ट यहाँ पे पाइथन टेस्ट डॉट पी वाई देना है और उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर पे जस्ट क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिएगा तो ये सारे जो टेबल का कमांड है ये मुझे यहाँ पे मिल गया है। आपको क्या करना है, इस वाले पार्ट को कॉपी कर लेना है, यहाँ से यहाँ तक आप कॉपी कर लीजिए और उसके बाद आप जाइए यहाँ पे और टेबल्स में यहाँ पे राइट क्लिक करके आपको क्यूरी टूल ओपन करना है और फिर आपको जस्ट यहाँ पे क्या करना है कि ये जो है उसको आपको पेस्ट कर देना है जो आपने कॉपी किया और इसको आप रन कर दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि क्यूरी टर्न सक्सेसफुली हो गया है। मैं जब इसको रिफ्रेश करूँगा तो मुझे यहाँ पे टेबल भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा टेबल क्रिएट हो गया है। मैं एक बार इसको व्यू करा लेता हूँ, ऑल व्यू, और ये वाले टैब को मैं ओपन क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये जो है वो मेरा डोंट सेव, ओके। तो ये मेरा जो है टेबल यहाँ पे क्रिएट हो गया, कॉलम वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और ये थ्री हंड्रेड तक जाएगा। यहाँ पे ये थ्री हंड्रेड तक यहाँ पे क्रिएट हो गया है। अब मुझे इसमें डेटा को इंपोर्ट कराना है, ये वाले डेटा को। तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था जो जस्ट इसके पहले है, जो कि मैं बोला हूँ कि उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से आप जा लेके उसको कॉपी कर सकता हूँ। और ये कमांड है जो ऑलरेडी मैंने इसको बता दिया था, तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इसको लिख के रखा हूँ क्योंकि दोबारा उसको लिखना का ज़रूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पे मैं कॉपी कर देता हूँ और उसके बाद जो सी एस वी का पाथ है वो आपको यहाँ पे डायरेक्टली दे देना है, जो भी सी एस वी का पाथ है उसके बाद, और ये कमांड को आपको एग्जीक्यूट करा देना है। और ये हो गया आपका यहाँ पे रन। जब मैं इसको आ, रन करता हूँ तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका डेटा यहाँ पे आ गया है। तो ये डेटा भी जो है यहाँ पे, ये भी डेटा भी इंसर्ट हो गया और टेबल भी आपका क्रिएट हो गया। इसमें पाइथन आप रन कर सकते हैं या फिर कोई और भी कमांड रन कर सकते हैं जो आपको टेबल क्रिएट करके दे दे। पाइथन चूंकि इजी है और बहुत सारे लोगों को समझ में आता है पाइथन, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको पाइथन के थ्रू इसको मैंने रन किया है। अगर आप चाहते हैं तो इसको जावा के साथ भी कर सकते हैं, पीएचपी के साथ भी कर सकते हैं, नोड जेएस के साथ भी कर सकते हैं, जिसके साथ भी आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे आपको रन करना है और ये आपको टेबल क्रिएट करने का जो कमांड है वो आपको यहाँ पे दे देगा और उसको कॉपी करके आपको क्रिएट कर लेना है। ये वाला जो कोड है इसको मैं अपने वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे कि आपको ये कोड आपको मिल जाएगा और इसको रन कैसे करना है वो भी आपको इस वीडियो में आपने देख लिया है। तो अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे हमको Comment करके ज़रूर बताइए, और वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो इस चैनल को Subscribe करिए, और अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो नीचे Comment करके ज़रूर बताइए, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा।